Welcome back friends, this is current affairs funda. जैसा कि उत्तर प्रदेश में सरकारी अध्यापकों की कुछ भर्ती निकली हुई है, तो इससे रिलेटेड मैं आपको कुछ इन्फॉर्मेशन बताना चाहूँगा। इसमें क्या है कि 9342 टोटल पोस्ट हैं और इसमें जो भी शिक्षक होंगे वो गवर्नमेंट स्कूल में उनका अपॉइंटमेंट होगा, उसके लिए वैकेंसीज आई हुई हैं। ठीक है, तो ऑफिशियल वेबसाइट जो है U P S E A T dot in, इस पर आप संपर्क कर सकते हैं। साथ में आपको बताना चाहूँगा, इसमें जो जॉब है ये केवल बीएड जिन लोगों ने किया हुआ है वो लोग इसके लिए एप्लीकेबल हैं। बीएड का उनका स्कोर होगा और मेरिट के अकॉर्डिंग उनका सिलेक्शन होगा। ठीक है, तो कुछ मैं आपको बेसिक इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगा। अगर आपने बीएड किया हुआ है तो आप इस वैकेंसी को फिल कर सकते हैं और इस पर आप फॉर्म अपना फिल कर सकते हैं। तो पे स्केल क्या है? पे स्केल है तिरानवे सौ से लेकर चौंतीस हज़ार आठ सौ पे स्केल का ये जॉब है और इसका ग्रेड पे कितना है? अड़तालीस सौ। ठीक है, और कुछ अदर अलाउंसेस भी हैं, जैसे कि आपको जो डियरनेस अलाउंसेस मिलता है वो। अब पोस्ट की अगर बात की जाए और वैकेंसीज ये है हमारी, फॉर्म आपका ऑनलाइन होगा और ये एग्ज़ाम जो फॉर्म है इसका कोई इसमें एग्ज़ाम नहीं होगा आपका, डायरेक्टली आपका मेरिट बेस्ड सिलेक्शन है हंड्रेड परसेंट। सत्ताईस दिसंबर को फॉर्म की लाइन ओपन हो चुकी है और 26 जनवरी तक ये रहेंगी। तो आप फॉर्म जो है वो आप इससे पहले भी फिल कर सकते हैं इसका। और जा, अधिक जानकारी के लिए क्या करें आप, ये वेबसाइट जो है इस पर आप संपर्क कर सकते हैं। ठीक है, तो आप अपना फॉर्म जो है वो 23 तारीख से पहले पहले फिल कर लें, क्योंकि पेमेंट जो है वो 26 जनवरी 2017 है, लेकिन 23 जनवरी तक आपका फॉर्म फिल हो जाना चाहिए। ठीक है, तो आप फॉर्म और पेमेंट दोनों 23 जनवरी से पहले ही फिल कर लें। अब मैं पोस्ट की बात करूंगा कि आपने ग्रेजुएशन कहाँ से किया है और बीएड साथ में किया हुआ है। तो अगर आपने हिंदी विषय में अपना ग्रेजुएशन किया हुआ है, इवन आपने बीए भी किया हुआ है और उसके बाद आपने बीएड किया हुआ है, तो आप इस पोस्ट के लिए एप्लीकेबल हैं। और इसमें जो मेल की वैकेंसी है वो है पाँच सौ तिहत्तर और फीमेल की वैकेंसी है छः सौ छत्तीस। और कंप्यूटर की बात की जाए तो जिन लोगों ने बीई बीटेक किया हुआ है और साथ में बीएड भी किया हुआ है तो वो लोग इस वैकेंसी को फिल कर सकते हैं। उनका मार्क्स का जो इवेल्युएशन होगा वो मैं आपको बता दूंगा किस तरह से होगा। और ये नंबर ऑफ वैकेंसीज हैं, तो आप इसमें देख सकते हैं कि आपका कौन सा टॉपिक है और किस विषय में आपने अपनी ग्रेजुएशन किया है, तो आप यहाँ से देख सकते हैं। टोटल जो मेल के लिए पोस्ट हैं वो है चार हज़ार चार सौ तिरसठ और फीमेल की पोस्ट है चार हज़ार आठ सौ समथिंग। ठीक है, तो ये दो आंकड़े हैं जिनको आपको समझना होगा। अब अगर एज क्राइटेरिया की बात की जाए तो मिनिमम एज लिमिट कितनी है, 21 ईयर ओल्ड है, और मैक्सिमम कितना है ये 40 ईयर। ठीक है, और पाँच साल का रिलैक्सेशन दिया जाएगा किसके लिए, ओबीसी, एससी और एसटी कैंडिडेट्स के लिए। ठीक है, तो ये आंकड़ा है हमारा। और साथ में जो प्रोसेस फीस कितनी होगी, जनरल के लिए सौ रुपये का चार्ज है और एस सी एस टी के लिए चालीस रुपये है और पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट्स के लिए कोई भी फीस नहीं है। एक चीज़ ध्यान रखना, ये फॉर्म जो है केवल आपको ऑनलाइन फिल करना है, अपने डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं, सब कुछ करना है। और वेबसाइट मैंने बताया है यूपी सीट पर आप विजिट कर सकते हैं। और दूसरी चीज़ यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा कि जो सिलेक्शन प्रोसेस है वो केवल केवल आपके एकेडमिक रिकॉर्ड्स और बीएड स्कोर पर बेस्ड होगा। तो जिन लोगों का बीएड स्कोर में डिवीज़न उनको मिला है, फर्स्ट डिवीज़न, सेकेंड डिवीज़न और थर्ड डिवीज़न, उसके अकॉर्डिंग उनको कुछ स्कोर एलोकेट किया गया है। और जो उनका एकेडमिक एकेडमिक रिकॉर्ड्स है जैसे कि टेंथ, ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन, तो उसके भी कुछ पॉइंट्स मिलेंगे। तो मैं पॉइंट्स आप तक डिस्कस जरूर करूंगा। और ये जो मेरिट बनेगी ये जो स्टेट लेवल पर बनेगी, न कि आपके डिस्ट्रिक्ट लेवल पर, ठीक है। एक चीज़ का और यहाँ पर ध्यान रखना। अब सबसे लास्ट चीज़ मैं आपको यहाँ पर बताना चाहूँगा कि अगर कंप्यूटर टीचर की कोई पोस्ट है सपोज करिए, तो कैंडिडेट ने अगर बीई बीटेक किया हुआ है कंप्यूटर साइंस से, या फिर ग्रेजुएटेड है साइंस में, या कंप्यूटर एप्लीकेशन, या फिर computer in graduate in computer application, या फिर graduate with A level course from N I E L I T, या फिर कोई अदर इक्विवेलेंट क्वालिफिकेशन है, तो वो इस कंप्यूटर की वैकेंसी के लिए एप्लीकेबल है। साथ में उसने बीएड भी किया होना जरूरी है, ठीक है। बीएड वाली पोस्ट यहाँ पर बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। अब दूसरी चीज़, मार्क्स का डिस्ट्रीब्यूशन किस तरह से होगा ये आप नोट डाउन कर लेंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब देखो, सबसे पहले क्या है कि आपका जो कैलकुलेशन मेथड है, हाई स्कूल का जो मार्क्स का कैलकुलेशन मेथड है, इसमें क्या है कि जो भी आपके परसेंटेज ऑफ मार्क्स हैं उसको आप टेन से डिवाइड कर दें तो आपको कुछ यहाँ पर पॉइंट मिल जाएंगे। और परसेंटेज ऑफ मार्क्स जो है वो आपके इंटरमीडिएट के हैं, उसको आप इंटू टू करें, फिर डिवाइड टेन के टेन से कर दें तो जो यूनिट आएगी आप उसको यहाँ पर नोट डाउन करेंगे। और ग्रेजुएशन में आपके जो मार्क्स हैं into four divide by ten, तो जो यहाँ पर मिलेगा। और साथ में बीएड जिन लोगों ने किया है तो जिसकी डिवीज़न फर्स्ट है उसको बारह नंबर मिलेंगे फर्स्ट वाले को, और जिसकी डिवीज़न सेकंड है उसको छः नंबर मिलेंगे, और जिसकी डिवीज़न यहाँ पर थर्ड है उसको केवल यहाँ पर तीन मार्क्स दिए जाएंगे, ठीक है। ये बीएड वाला क्राइटेरिया है। अब सब मार्क्स को ऐड करने के बाद में अल्टीमेटली स्टेट लेवल पर एक मेरिट तैयार होगी, और स्टेट लेवल पर जो मेरिट तैयार होगी उसमें category wise general, OBC, SC, ST, PWD, इन सब कैंडिडेट के अकॉर्डिंग आपको आपके अकॉर्डिंग सीट यहाँ पर मिल जाएगी, ठीक है। तो ये हमारा प्रिजम्पशन है और ये बेसिकली जो वैकेंसी है ये इस पैटर्न पर आधारित है कंप्लीटली। और आपको अगर ये फॉर्म को ऑनलाइन फिल करना है तो आप क्या करें, केवल केवल आपका कोई अदर मोड एक्सेप्ट नहीं होगा, केवल आपको ऑनलाइन ही फिल करना है। तो आप ये वेबसाइट विजिट करें U P seat dot info, और यहाँ पर जो भी ज़रूरी कागजात हैं, जो भी ज़रूरी इन्फॉर्मेशन है उसको आप फिल कर सकते हैं यहाँ पर, ठीक है। और उसके बाद में अपने डॉक्यूमेंट को अपलोड करें और ये जो फॉर्मेलिटीज़ हैं ये आप तेईस जनवरी से पहले ज़रूर फिल कर दें, ठीक है।
सो फ्रेंड्स, और अगर आप अदर किसी एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं जिसमें आपका रिटन एग्जामिनेशन भी होता है तो आप इस चैनल को फॉलो कर सकते हैं। यहाँ पर आपको करंट अफेयर्स और रीजनिंग और क्वांट ये जैसे टॉपिक के वीडियोस आपको इसी तरह से मिलते रहेंगे। और आप हमारी वेबसाइट विजिट कर सकते हैं डेली करंट अफेयर्स के लिए और भी Updates के लिए। So thank for watching this video, have a good day.